नमश्कार बोल्ट स्काय में आप सभी का स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ खुश्बू अगर आप पहली बार मा बनी हैं तो आप इस बात को अच्छी तरह से समझ गई होंगी कि बच्चे को अकेले संभालना कोई असान काम नहीं है लेकिन ये कोई ऐसा काम भी नहीं है कि जो माईं ना कर सकें बात सिर्फ इतनी सी है कि नई माईं अक्सर बच्चे की देखबाल के दौरान अपनी शमता पर शक करने लगती हैं उन्हें लगता है कि वे जिस तरह से बच्चे को संभाल रही हैं वे तरीका सही है या नहीं अगर बच्चे के साथ साथ घर की जिम्मेदारी और दूसरे कामकाज भी खुदी देखने हों तो टेंशन और तनाव भढ़ना सौभाविक सी बात है लहाज़ अगर आप भी उन्माओं में से हैं जो घर और बच्चे की जिम्मेदारी अकेले संभालती है तो हम आपको बताएंगे कुछ ऐसे टिप्स जो आपके बहुत काम आ सकते हैं सबसे पहले खाना बनाना और घर के बाकी काम इसे आप तब निप्टाएं जब आपका बच्चा सो रहा हो जी हाँ इस बात का ध्यान रखें कि बच्चे के सो कर उठने से पहले आपका खाना बनाने का काम पूरा हो जाए और जहां तक संबवो घर के बाकी के चोटे मोटे काम भी इसी दोरान निप्टाने की कोशिश करें जहां तक संबवो घर को व्यवस्तित रखने की कोशिश करें एक व्यवस्तित घर में बहुत जादा साफसफाई की जरुवत नहीं होती बच्चे के खिलोने वगराई दोदर फैले हो तो जब समय मिले उन्हें उनकी सही जगा पर रख दें आप चाहें तो बच्चे के ले एक हाई चेयर खरीच सकती हैं ताकि बच्चे को उसमें बिठा कर उसके आगे कुछ खिलोने रख दें इस चेयर को अपने पास ही लगा ले और अपना काम करते हुए बच्चे पर असानी से नजर भी रखें हर काम का एक शिडिूल बनाएं सारा काम एक साथ एकी दिन करने की कोशिश ना करें इससे आपकी परिशानी और भढ़ जाएगी अगर आपको बच्चा एक साल से अधिक उम्र का है तो उसे अभी से ये बातें सिखाएं कि वे अपने खिलोनों को खेलने के बाद उनकी सही जगा पर रखे ऐसा करने से आप उन्हें बच्च्वन से ही अपना काम खुद करने की आदट डाल सकती है इस वीडियो में फिलाल इतना ही इसी तरी के अन्य जानकारियों के लिए बने रहे हमारे साथ